Hello students, welcome to SSD Educational Classes and I am your friend Kashish Mehra. और आज का जो हमारा वीडियो है वो है Right Issue और Bonus Issue के बीच में डिफरेंस। लेकिन इससे पहले कि हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करें, एक न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। आप मेरे चैनल के, चैनल को तो ऑलरेडी जानते ही हैं SSD Educational Classes के नाम से। अब ये चैनल आपको वेबसाइट के रूप में भी गूगल पे सर्च करने को ईजिली मिल जाएगा। आप जो भी मैं वीडियो यहाँ पे पढ़ाती हूँ, अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो वो नोट्स आप गूगल वेबसाइट पे जाकर S S D classes dot com के नाम से भी चेक कर सकते हैं। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो जो कि है Right Issue और बोनस, सॉरी राइट शेयर्स और बोनस शेयर्स के बीच का डिफरेंस। आइए देखते हैं मीनिंग क्या है। In right issue shares are offered to the existing company share holder. अब यहाँ पर Right Issue का मतलब क्या है? जो शेयर्स हम अपने इक्विटी शेयर होल्डर को ऑफर करते हैं, मतलब ये शेयर्स वो रहते हैं जब भी कोई कंपनी अपने शेयर को बेचने के लिए निकालती है और जब किसी कंपनी को पैसों की ज़रूरत होती है तो डायरेक्टली वो पब्लिक के पास नहीं बेचती, वो सबसे पहले अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को ऑफर देती है कि अगर वो ख़रीदना चाहते हैं तो वो पहले उनको बेच देती है। लेकिन अगर इक्विटी शेयर होल्डर उन शेयर्स को नहीं खरीदना चाहते तो वो पब्लिक में बेचती है। तो सबसे पहला अधिकार किसका होता है? इक्विटी शेयर होल्डर का। उस, इसलिए हम इस शेयर्स को हम राइट शेयर्स कहते हैं, मतलब अधिकार वाले शेयर्स कहते हैं। So company offer the share the first option to buy the shares of the company. तो पहला अधिकार किसका है? इक्विटी शेयर होल्डर का। लेकिन बोनस शेयर ऐसा नहीं है। Bonus shares are issue to the existing equity share holder free of cost. जब आप राइट शेयर्स को इशू कर रहे हैं तो आपको कंपनी को पेमेंट करनी पड़ेगी, लेकिन अगर कंपनी के पास बहुत अच्छा प्रॉफिट होता है तो वो कंपनी फ्री में ही अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर वालों को फ्री में ही शेयर्स दे देती है, कोई कॉस्ट नहीं लेती, तो उसे हम कहते हैं बोनस शेयर। सेकेंड डिफरेंस में बताया गया है subscriber have to pay for the right share, मतलब वही जो मैंने आपको बताया, सब्सक्राइबर को राइट शेयर्स के लिए पेमेंट करना पड़ता है। Company only give them right to buy this shares, लेकिन बोनस शेयर जो रहता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, शेयर होल्डर को इसके लिए पेमेंट नहीं करनी होती। चलिए देखते हैं थर्ड डिफरेंस। यहाँ पे थर्ड डिफरेंस जो पॉइंट बताया गया है वो है पार्टली और fully paid up share. Share holder have to pay for this share as application money, मतलब आपको application money, allotment money, call money, ये सारा पैसा आपको देना पड़ता है जैसे कि आप कोई भी नॉर्मल शेयर खरीदते हैं। ये कब करना होता है? अगर ये राइट शेयर्स है। लेकिन बोनस शेयर में ऐसा नहीं होता। बोनस शेयर जो है वो फुली पेड अप रहते हैं और आपको इसके लिए कोई भी मनी पे नहीं करना है, इसलिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसलिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन मनी, अलॉटमेंट मनी या कॉल मनी नहीं होता।
अगर हम बात करते हैं मिनिमम सब्सक्रिप्शन की, तो company has to obtain the minimum subscription. अगर वो मिनिमम सब्सक्रिप्शन लेने में फेल हो जाती है तो उसे एंटायर मनी को वापस करना पड़ता है, मतलब रिफंड करना पड़ता है। किसको? उनके एप्लीकेंट्स को। इसका मतलब अगर हम राइट शेयर पढ़ रहे हैं तो राइट शेयर के लिए मिनिमम सब्सक्रिप्शन एप्लीकेबल रहता है, लेकिन बोनस शेयर के लिए मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं होता। There is no minimum subscription to be collected as bonus share are issued, क्योंकि ये bonus share free of cost है, इसलिए यहाँ पे मिनिमम सब्सक्रिप्शन का रूल नहीं लगता। Now if we are seeing about the right to renounce, what is the meaning of renounce? Renounce का मतलब रहता है क्या हम अपना जो ऑफर हमें मिल रहा है बोनस शेयर का या राइट शेयर का, दोनों में से किसी का भी, तो क्या हम किसी और को दे सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं इक्विटी शेयर की, तो शेयर होल्डर जो इक्विटी शेयर वाले हैं, मीन्स जिनके पास Right Issue है, वो अपने शेयर को रिनाउंस कर सकते हैं। रिनाउंस का मतलब है वो अपना जो उनके पास ऑफर है अगर वो मना कर देते हैं तो वो किसी और के पास ऑफर चला जाता है। लेकिन बोनस शेयर में ऐसा नहीं होता। Bonus share holder can not renounce his bonus share because अगर आप बोनस लेने से मना करते हैं तो ये बोनस किसी और शेयर होल्डर के पास नहीं जाता। It means वो बोनस अपने आप कैंसिल हो जाएगा। लास्ट पॉइंट जो बात करता है वो है purpose of issue. Right issue is done by the company when it want to raise fresh fund. अब यहाँ पे बात की गई है fresh fund but want to give a chance to their existing share holder. इसका मतलब आपको पैसों की ज़रूरत है, लेकिन आप पहला ऑफर अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को दे रहे हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं right issue. Whereas when company has accumulated huge profit, company के पास ऑलरेडी बहुत सारा प्रॉफिट है, उसके पास बहुत सारा रिजर्व है, और अब अब कंपनी अपने ही एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को कुछ रिवॉर्ड देना चाहती है, तो वो रिवॉर्ड जो देना चाहती है इक्विटी शेयर होल्डर को, उसको हम कह रहे हैं बोनस शेयर। तो आपका जो Right Issue है वो फर्दर, अ, फंड को लाने के लिए मंगवाया जाता है, हालाँकि बोनस शेयर जो है वो प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए मंगवाया जाता है। एक्चुअली मंगवाया नहीं जा रहा है, बल्कि हम bonus share free of cost अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को दे रहे हैं। तो उसके ऊपर हमें प्रॉफिट भी बराबर, जैसे जो भी हम डिविडेंड रहेगा वो बराबर पे करेंगे जो बोनस शेयर पे है, same as it is right share पे भी, लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि बोनस शेयर पे कोई पेमेंट नहीं की जाती। तो ये था difference between right issue and bonus issue. Hope है स्टूडेंट्स आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वेबसाइट पर जाना न भूलें, क्योंकि वहाँ पे आपको पूरे नोट्स अवेलेबल मिलेंगे। Thank you.